Agniveer airforce 2022 की लेटेस्ट age limit क्या मांगा है? क्या इस बार Agniveer airforce में स्पेशल रिलैक्सेशन देखने को मिल सकता है? अगर मिल सकता है, इसे क्या क्या कंडीशन है जिसे फॉलो करके स्पेशली Agniveer airforce में रिलैक्सेशन देखने को मिल सकता है? क्या इस बार Agniveer airforce में below 17 years and above 24 years students भी अप्लाई कर सकते हैं या फिर नहीं? क्या कोई ऐसा ऑथेंटिक तरीका है जिसे हम कैलकुलेशन करके 100% कंफर्म हो सके कि हम एलिजिबल है या फिर नहीं? तो फ्रेंड्स, अगर आप स्पेशली Agniveer airforce में ज्वाइन करना चाहते हो, आप सभी को पता होगा इस बार 2022 में जितना गोल्डन अपॉर्चुनिटी है airforce में ज्वाइन करने के लिए, वो पहले कभी नहीं था। तो बहुत सारे स्टूडेंट था जिनका ये डाउट आ रहा है कि सर इस बार Agniveer airforce में मैं अप्लाई कर सकता हूँ या फिर नहीं, मैं एलिजिबल हूँ या फिर नहीं। आप सभी का जो भी डाउट है मैं यहाँ पे लगभग दो पेज में डाउट क्लियर करूँगा, इसलिए इस video को ध्यान से अगर आप एंड तक देख लोगे, आपके दिमाग में Agniveer airforce specially age limit में जो भी डाउट है सब कुछ ए टू जेड क्लियर हो जाएगा, इसलिए ध्यान से एंड तक ही देखना। Hello friends, मेरा नाम है गौतम और आप सभी को स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में, जहां पर होता है सिर्फ और सिर्फ टू the point बातें और कुछ बकवास होता नहीं। तो फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करेंगे Agniveer airforce में स्पेशली age limit में जितना डाउट है सब कुछ क्लियर करेंगे। लेकिन उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, Agniveer airforce में जो पहले था 2020 से या फिर 2021 से पहले, सब कुछ 2022 में चेंज हो चुका है। स्पेशली जो eyesight vision, second है रनिंग टाइम, थर्ड है फिजिकल फिटनेस, फोर्थ है हाइट, सभी में चेंजेस हो चुका है। अगर आप जानना चाहते हैं वो चेंजेस क्या है, इस video को देख लेने के बाद सारे video का लिंक नीचे दे दूंगा, जाके वन बाय वन देख लेना अगर आप सीरियसली इस बार Agniveer airforce में अपना करियर करना चाहते हो। ओके, अब आते हैं पॉइंट पर कि Agniveer airforce में age limit में क्या कुछ डाउट्स है। तो फ्रेंड्स, आपको बताना चाहूँगा कि इस बार Agniveer airforce में जितना वैकेंसी आया है उतना वैकेंसी लगभग पहले कभी भी नहीं आया था, क्योंकि नंबर ऑफ वैकेंसी इस बार बहुत ज़्यादा है और आपका सिलेक्शन पाना भी बहुत ही ईजी है। सेकंड पॉइंट है, न-, जो Agniveer airforce है वो नवंबर फर्स्ट वीक में उसका फॉर्म मतलब आ जाएगा, 15 जनवरी 2023 को आपका एग्जाम भी हो जाएगा, ये पॉइंट याद रखो। ओके, अब आते हैं age limit. आप सभी को पता होगा जो airforce होता है उसमें यूजुअल age limit होता है 17 से 23 साल, लेकिन इस साल 2022 में जो Agniveer airforce पे आप सभी को पता होगा जो भी हुआ है, जो पहले था अब कुछ अलग हो चुका है, यानी कि जो ड्यूटी था 15 साल था लेकिन अभी 4 साल हो चुका है। ओके, आपको बताना चाहूँगा इस बार जो age limit है 17 साल 6 महीने से लेकर 23 इयर्स, यानी कि मिनिमम age limit अगर आपका 17.5 साल है यानी कि सत्रह साल छः महीना है और maximum age limit 23 years है, तो अभी जाकर आप अप्लाई कर सकते हो Agniveer airforce में। अगर आप उससे एक दिन कम या फिर एक दिन भी ज़्यादा है तब आप अप्लाई नहीं कर सकते, ये बात ध्यान में रखो। काइंडली मुझे नीचे कमेंट करना आपका अभी लेटेस्ट एज क्या है, अब आप क्या पढ़ रहे हो, ये काइंडली मुझे कमेंट करना, मैं आपको बताऊंगा आप एलिजिबल हो या फिर नहीं। ओके, अब आता है सेकंड पॉइंट कि हम जो बॉर्न बिटवीन कितने डेट से कितने डेट तक हमें बॉर्न होना चाहिए। तो फ्रेंड्स मैं आपको ये बताना चाहूँगा, आप मुझे ट्रस्ट मत करो या फिर कोई भी थर्ड पार्टी पर ट्रस्ट मत करो। जब भी नोटिफिकेशन आएगा Airforce में, इस चैनल को Subscribe कर देना, मैं आपको प्रॉपरली बताऊंगा। उसमें एक स्पेसिफिक डेट दिया होगा, फॉर एग्जाम्पल उसमें दिया होगा 2 अक्टूबर 2022 को आपका एज कि कितना होना चाहिए, 23 इयर्स होना चाहिए। ये बात ध्यान में रखो। वो स्पेशली मेंशन किया होगा। अगर उसी से उसी डेट को अगर आपको age limit 23 से एक्सीड हो जाता है या फिर 17 से कम हो जाता है, 17 साल 6 महीने से कम हो जाता है, आप अप्लाई नहीं कर सकते। अगर आप उसी डेट को 17 साल 6 महीने से लेकर 23 साल तक आप हो तो अभी जाकर आप डेफिनेटली अप्लाई कर सकते हो, ये बात ध्यान में रखो। और हाँ, या भी ये भी याद रखो कि Airforce में ज्वाइन करना इतना आसान नहीं है। ओके, अब आते हैं नेक्स्ट पॉइंट, हम कैसे पता करें हम एलिजिबल है या फिर नहीं। तो काइंडली जो बता रहा हूँ ध्यान से सुनो। आपको क्या करना है, गूगल में जाना है, आपको टाइप करना है ए जी ई कैलकुलेटर, यानी कि एज कैलकुलेटर। वहाँ पे टू और फ्रॉम दो डेट दिया होगा, उसमें आपको पुट करना है जो आपका टू यानी कि आपका जो age limit है, मतलब किस डेट को आप बॉर्न हुए हो, वो, वो डेट सेकंड है, जो डेट को आएगा यानी कि जो डेट ऑफिशियल आएगा Airforce का, उसी डेट को मेंशन करना है। उसी डेट के अंदर अगर आपके एज 23 इयर्स हो रहा है, साढ़े सत्रह से तेईस साल तक, तब भी जब आप अप्लाई, अप्लाई कर सकते हो, नहीं तो आप अप्लाई नहीं कर सकते। दो ऑथेंटिक बात है, आपको बता दिया, इसलिए कोई भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं। अब बात है थर्ड पॉइंट कि S C S T E W S इन पर रिलैक्सेशन देखने को मिलेगा या फिर नहीं। तो मैं friend of all first of all आप सबको क्लियर करना चाहूँगा कि इस बार जो Agniveer में आर्मी हो या फिर Airforce हो या फिर नेवी में S C S T E W S O B C में कुछ भी रिलैक्सेशन देखने को नहीं मिला है। जो मिला है यूजुअली सभी के लिए सेम साढ़े सत्रह से तेईस साल। ओके, अगर कुछ भी डाउट हो नीचे मुझे कमेंट करना, वीडियो को लाइक करना। आज की इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक खुश रहिए, कीप स्माइलिंग।